क्या आपको ऐसा लगता है कि आपकी मेमोरी बेहतर हो? आप चाहते हो कि आप चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से याद रख पाओ, आप ज़्यादा बेहतर कॉन्सेंट्रेट कर पाओ, जब आप स्टडी या काम कर रहे हो तो आप ज़्यादा फोकस कर पाओ, लेकिन आप ये चीज़ें अचीव नहीं कर पा रहे हैं, ये चीज़ें वैसी नहीं हो रही है जैसी आप चाहते हैं। तो इसका मेन रीज़न है stress. बट लकीली आप ऐसी कुछ चीज़ें कर सकते हैं जिससे आप इसको बेटर डील कर पाएंगे। हेलो, मेरा नाम है Aasem Quazi और इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ प्रैक्टिकल टेक्निक शेयर करूंगा जिससे आप अपने stress को बेहतर मैनेज कर पाएंगे। सो what is stress? तो बुकिश डेफिनेशन से अगर देखा जाए तो stress is an involuntary physical and psychological response to a stressor. तो यहां पर आपको एक चीज समझनी है कि आप नहीं डिसाइड करते कि आप कब स्ट्रेस्ड होंगे, बल्कि आप ऑटोमेटिकली स्ट्रेस्ड हो जाते हैं किसी स्ट्रेसर के रिस्पॉन्स में। तो यहां पर Stressors क्या हो सकते हैं? तो एग्जांपल के लिए health concerns, family conflicts, office conflicts, deadlines, work pressure, अगर आप स्टूडेंट हैं तो रिजल्ट का pressure, to do list, meetings, यहां तक कि फोमो यानी फियर ऑफ मिसिंग आउट, जो कि आज बहुत पॉपुलर है टीनेजर्स में। Stress हमेशा आपके लिए एक बुरी चीज नहीं होता। स्मॉल अमाउंट्स ऑफ stress आपके लिए एक्चुअली फायदेमंद होता है। स्मॉल अमाउंट्स ऑफ stress आपको एक बर्स्ट ऑफ एनर्जी और फोकस देता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स है या फिर पब्लिक स्पीकिंग है, तो यहां पर स्मॉल अमाउंट्स एक्चुअली आपके लिए हेल्पफुल है। नेक्स्ट हमको यह समझना है कि आपकी बॉडी में एक्चुअली होता क्या है जब आपकी बॉडी एक स्ट्रेसर से एनकाउंटर करती है। तो यहां पर stress के रिस्पॉन्स में आपकी बॉडी कुछ हार्मोन्स रिलीज करती है उससे डील करने के लिए। आपके brain में डीप इनसाइड हाइपोथैलेमस होता है जो कि एक चेन रिएक्शन शुरू करता है आपके एड्रेनल ग्लैंड्स तक, और उसके थ्रू वो कॉर्टिसोल और एड्रेनलिन रिलीज करता है। एड्रेनलिन और कॉर्टिसोल के थ्रू आपकी बॉडी में कुछ चेंजेस होते हैं, जैसे कि आपकी हार्ट बीट काफी फास्ट हो जाती है, आपके गट में एक टिंगलिंग या बटरफ्लाई जैसे सेंसेशन आती है, आपकी मसल्स टेंशन क्रिएट होता है, और जितना भी बॉडी का पूरा रिसोर्स है वो आपके हैंड्स और आपके लेग्स के थ्रू पूरा पुश होता है। तो ये ऐसा क्यों होता है? यहां पर यह चीज आपकी बॉडी को प्रिपेयर करती है एक कॉन्सेप्ट के लिए जिसका नाम है फाइट और फ्लाइट। तो ये फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स क्या है? तो ये चीज ह्यूमन एवोल्यूशन में काफी पीछे जाती है। तो जब प्रिमिटिव एरा में ह्यूमंस जब हंटिंग के लिए जाते हैं, आज जैसे हम लोग जॉब हंटिंग करते हैं, उस जमाने में लोग खाने के लिए हंटिंग किया करते थे। तो जब भी ये लोग खाने के लिए हंटिंग के लिए बाहर निकलते थे तो यहां पर बहुत हाई चांसेस रहते थे कि ये सामने कोई डेंजर फेस करे, जैसे कि कोई जानलेवा जानवर जैसे कि शेर। तो यहां पर प्रॉब्लम यह है कि हम कल्चरली काफी स्पीड से इवॉल्व कर गए, लेकिन हमारा फिजिकल एवोल्यूशन काफी स्लो हुआ है और हमारी बॉडी आज भी उसी तरह से रिस्पॉन्ड करती है जिस तरह से वो प्रिमिटिवली करती थी। तो आज भी हमारी बॉडी stress के सिचुएशन में उसी तरह से रिस्पॉन्ड करेंगी जिस तरह से वो एक शेर को देखने पर रिस्पॉन्ड करती थी। जैसे कि फॉर एग्जांपल आज की डेट के जो Stressors हैं वो हालांकि शेर जितने डेंजरस नहीं है, लेकिन हमारी बॉडी उसी तरह से रिएक्ट करती है जैसे कि stress सिचुएशंस, जैसे कि deadlines, conflicts, bad bosses, pressure और बाकी जो हमारे डेली Stressors हैं। अब क्योंकि आज की डेट में बहुत से लोग ये Stressors से डेली एनकाउंटर करते हैं और इसकी वजह से कंटिन्यूअसली stress रहते हैं और ये क्रॉनिक stress बन जाता है। क्रॉनिक stress ये आपके brain और बॉडी पार्ट्स पे एक बहुत ही बुरा इंपैक्ट करता है। हाई लेवल्स ऑफ कॉर्टिसोल ये आपके brain का साइज को श्रिंक कर सकते हैं और आपके जो सिनेप्टिक कनेक्शन है उसको भी डिक्रीज कर सकते हैं। सिनेप्टिक कनेक्शंस मतलब जो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन को कनेक्ट करता है।
जो कि आपके बॉडी के लिए, मेमोरी के लिए, आपके ब्रेन के फंक्शनिंग के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अगर इस चीज को एड्रेस नहीं किया गया तो ये चीज लॉन्ग टर्म में बहुत सीवियर इलनेस दे सकती है, जैसे कि डिप्रेशन, डायबिटीज, यहां तक कि अल्जाइमर्स डिजीज भी। लेकिन यहां पर गुड न्यूज ये है कि आप stress को बहुत इफेक्टिवली डील कर सकते हैं और ये एक्चुअली बहुत ईजी भी है। आपको क्या करना है, आपको बस अपना और अपने बॉडी का ख्याल रखना है। अब आप कहेंगे ये तो बहुत ही कॉमन चीज है, ये तो मेरे को पता थी पहले से। तो यहां पर एक चीज है कि कोई चीज को पता होना और एक्चुअली उस पर इंप्लीमेंटेशन करना, प्रैक्टिकली उस चीज को परफॉर्म करना, ये दोनों चीजें बिल्कुल ही अलग है। तो अब आप क्या क्या कर सकते हैं अपना और अपनी बॉडी का ख्याल रखने के लिए? तो सबसे पहले रेगुलर एक्सरसाइज। एक्सरसाइज और वर्कआउट का बेनिफिट यह है कि आप फिजिकली फिट रहेंगे और आपकी बॉडी काफी अच्छी शेप में रहेगी। साथ ही साथ जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपका जो ब्रेन है वो ग्रोथ फेज में चला जाता है, नए सिनैप्टिक कनेक्शंस फॉर्म होते हैं और वो जो कॉर्टिसोल की वजह से जो श्रिंकिंग है वो भी रिवर्स हो जाता है और आपका ब्रेन ग्रोथ फेज में चला जाता है। अब अगर आप जिम नहीं जा सकते तो आप रनिंग कर सकते हैं, आपको मैराथन नहीं भागना है, यहां पर आप ब्रिस्क वॉक भी कर सकते हैं। ब्रिस्क वॉक का मतलब है स्पीड से वॉकिंग करना। साइंटिफिक रिसर्च ये दिखाती है कि हफ्ते में तीन बार अगर आपने 45 मिनट्स वॉक किया तो ये आपके माइंड और बॉडी दोनों के लिए काफी हेल्दी है। नेक्स्ट, अच्छी नींद। साइंटिफिकली ये बोला जाता है कि एक सिक्स टू एट आवर्स की नींद अच्छी होती है और एट आवर्स अगर आप ले पाए तो बहुत ही अच्छा है। जब भी आप सोते हैं तो आपका ब्रेन एक रीसेट मोड में चला जाता है, वो वेस्ट और टॉक्सिन्स को बॉडी से रिमूव करता है और आपकी बॉडी को पूरी तरह से री एनर्जाइज करता है। तो ध्यान रखिए आप इनफ स्लीप ले रहे हैं। नेक्स्ट, हेल्दी डाइट। अब आपके जो बॉडी के बिल्डिंग ब्लॉक्स है उसका भी आपको ख्याल रखना है, आपको एक हेल्दी डाइट लेनी है। जैसे फॉर एग्जांपल आप green vegetables, fruits, dry fruits, nuts, fish, dairy, ऐसा कोई भी नेचुरल प्रोडक्ट आप कंज्यूम कर सकते हैं। आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आपका जो कैफीन इंटेक है उसको आपको लो रखना है। यह साइंटिफिकली प्रूवन है कि हाई अमाउंट्स ऑफ कैफीन ये आपके माइंड और बॉडी के लिए अच्छा नहीं होता है। Next, Meditation and Mindfulness. ऐसी बहुत सारी साइंटिफिक रिसर्च मौजूद है जो बताती है कि Meditation और Mindfulness ये बहुत हेल्प करता है आपके stress को कंट्रोल करने में और stress को बेहतर तरीके से मैनेज करने में। अब यहां पर यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है जो आपको बताते हैं कि आप कैसे Meditation कर सकते हैं, कैसे Mindfulness को अचीव कर सकते हैं। अगर आप एक रिलीजियस पर्सन है तो आप अपने प्रेयर्स के अंदर अपने ऑलमाइटी से एक डीप कनेक्शन एस्टैब्लिश कर सकते हैं, जिसको हम लोग उर्दू में बोलते हैं खुशू और खुजू। तो जब भी आप प्रे कर रहे हैं तो एक डीप कनेक्शन एस्टैब्लिश करने की कोशिश करिए अपने ऑलमाइटी के साथ। नेक्स्ट, आपको वीक में एक ऐसा दिन निकालना है जिस दिन आप कुछ नहीं कर रहे हैं, लिटरली कुछ नहीं, ना कोई मोबाइल ना कोई टीवी, कुछ नहीं। जैसे हो सकता है कि आप दिन भर सोफा पे स्लाउच कर रहे हैं, नींद मार रहे हैं, हो सकता है दोस्तों के साथ कुछ गप्पे लड़ा रहे हैं, या फिर बाहर आउटिंग के लिए गए हैं पहाड़ पे, किसी गार्डन में, लेकिन एब्सोल्युटली आपको कुछ नहीं करना है। आप और अपने थॉट्स, आपको पूरी तरह से अपने ब्रेन को रेस्ट देना है। तो ये थे कुछ टेक्निक्स, लेकिन हो सकता है आपको लगेगा कि अरे ये तो सब मुझे ऑलरेडी पता था। तो जैसा मैंने पहले बोला था कि किसी चीज का पता होना और एक्चुअली उस पर इंप्लीमेंट करना, ये दोनों अलग-अलग चीजें होती है। तो I hope कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। आप अगर stress है तो आप इन टेक्निक्स को यूज कर सकते हैं अपने stress को कम करने के लिए, stress को मैनेज करने के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर देना। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ शेयर करिए या फिर किसी भी ऐसे शख्स के साथ जो आपको लगता है कि स्ट्रेस्ड है और ये वीडियो उनके लिए हेल्पफुल होगा। Okay then, that's it from my side. Do let me know about your thoughts in the comment section and make sure to subscribe and ring that bell icon. I'll see you in the next video. Until then, keep learning and keep growing.